Hello students, next concept जो हम लोग बात करेंगे लिमिट में वो होगा इनडिटर्मिनेट फॉर्म्स। तो हमारे पास कुछ फॉर्म्स होते हैं जिनको देख के ही हम जानते हैं कि ये इनडिटर्मिनेट फॉर्म्स हैं। इनडिटर्मिनेट फॉर्म्स कहने का मतलब कि इनकी वैल्यू हम अचानक देख के ही नहीं बता सकते। तो जैसे इनडिटर्मिनेट फॉर्म्स पढ़ने से पहले हम लोग बात कर लेते हैं डिटर्मिनेट फॉर्म्स की, कि डिटर्मिनेट फॉर्म किसको कहेंगे। ठीक है, तो अगर मैं मान लो डिटर्मिनेट फॉर्म की बात करता हूं, डिटर्मिनेट फॉर्म, तो ये डिटर्मिनेट फॉर्म क्या हुआ? जैसे मान लीजिए हमें एक लिमिट निकालना है, ठीक है, हमें लिमिट निकालना है limit x approaching to one, ठीक है, x square plus five upon x plus three. अब अगर आप ध्यान से देखो तो x की वैल्यू जब हम वन इस फंक्शन में पुट कर रहे हैं तो ये वैल्यू सिंपली हमारी सिक्स अपॉन फोर आ रही है, यानी ये वैल्यू थ्री बाई टू आ जा रही है। तो ये तो फाइनाइट क्वांटिटी है, इसमें कोई परेशानी है ही नहीं। ठीक है, तो इस लिमिट में आप देखोगे कि बिना कोई मेजर एल्जेब्रिक मैनिपुलेशन किए हुए इजीली हम इस लिमिट की वैल्यू निकाल पा रहे हैं। तो ऐसे कोई भी लिमिट के फॉर्म्स जिसमें हम बिना कोई मेजर एल्जेब्रिक रिफॉर्म्स किए हुए या मैनिपुलेशन किए हुए लिमिट की हम फाइनाइट वैल्यू निकाल लेते हैं, तो ऐसे फॉर्म्स को हम लोग बोलते हैं डिटर्मिनेट फॉर्म्स। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि इनडिटर्मिनेट फॉर्म्स फिर हम किसको कहेंगे। इनडिटर्मिनेट फॉर्म्स बेसिकली ऐसे फॉर्म्स हो जाएंगे जिसमें हम लोग without doing any major calculations या मेजर एल्जेब्रिक ऑपरेशंस लिमिट की वैल्यू हम नहीं निकाल पाएंगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं, ठीक है, एक और एग्जाम्पल लेता हूं, तो यहाँ पे अगर मैं बोलूं चलिए limit x approaching to one ही लेते हैं, और अब बोलता हूं मैं कि ये हो जाए x square plus five upon x minus one, ये देखिए, तो क्या ये डिटर्मिनेट फॉर्म है? तो देखिए यहाँ सिंपली हम देख रहे हैं कि अगर हम लिमिटिंग वैल्यू इसकी देखें तो ये सिक्स अपॉन जीरो को अप्रोच कर रहा है, सिक्स अपॉन जीरो, ठीक है, सिक्स अपॉन जीरो को अप्रोच कर रहा है। चलिए मैं मॉडुलस लगा देता हूं फॉर द टाइमिंग। तो सिक्स अपॉन जीरो प्लस को अप्रोच कर रहा है, यानी six upon a very small quantity, तो ये क्या हो जाता है, इन्फिनिटी। तो अगेन आप देख रहे हो कि यहाँ पे बिना कोई मेजर एल्जेब्रिक ऑपरेशन किए हुए हम इसकी वैल्यू बता सकते हैं कि इसकी वैल्यू क्या आ रही है, इन्फिनिटी आ रही है, यानी this limit does not exist for the time being, है ना। हम लोग बोल सकते हैं क्योंकि यहाँ फाइनाइट वैल्यू आई नहीं तो लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट। तो मतलब अगर लिमिट के बारे में ऐसा कोई कमेंट हम बिना कोई बहुत ज़्यादा एल्जेब्रा एल्जेब्रिक मैनिपुलेशन किए हुए निकाल पाएं, तो ऐसे फॉर्म्स को हम लोग डिटर्मिनेट फॉर्म्स बोलते हैं। तो अब इनडिटर्मिनेट फॉर्म्स क्या हो जाएंगे? तो इनडिटर्मिनेट फॉर्म्स बेसिकली ऐसे फॉर्म्स हो जाएंगे जहां पे बिना इन मेजर एल्जेब्रिक ऑपरेशंस के आप लिमिट की वैल्यू नहीं निकाल पाओगे। तो हम बात करते हैं अभी इनडिटर्मिनेट फॉर्म्स की। तो जब भी हमारे पास देखोगे आगे इनडिटर्मिनेट फॉर्म्स आएगा तो हमें क्या करना पड़ेगा, कोई ना कोई एल्जेब्रिक मैनिपुलेशन करना ही पड़ेगा यहाँ पे लिमिट की वैल्यू निकालने के लिए। तो देखिए हमारे पास क्या है, जो अपने जो बेसिक एल्जेब्रिक ऑपरेशंस हैं, तो ये जो इनडिटर्मिनेट फॉर्म्स आते हैं ये उन्हीं बेसिक एल्जेब्रिक ऑपरेशंस से आते हैं। जैसे हमारे पास बेसिक एल्जेब्रिक ऑपरेशन क्या क्या है, तो मतलब जिससे हमारा ये फॉर्म जनरेट हो सकता है, तो जैसे मान लीजिए ए माइनस बी, ठीक है। अब ए माइनस बी हमारा इनडिटर्मिनेट फॉर्म कौन सा देगा, तो ये इनडिटर्मिनेट फॉर्म हमें दे देगा इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी का। यानी कहने का मतलब कि अगर मान लीजिए ए भी इन्फिनिटी की तरफ अप्रोच कर रहा हो, बी भी इन्फिनिटी की तरफ अप्रोच कर रहा हो, तो आप ए माइनस बी की वैल्यू बिना कोई कैलकुलेशन के प्रिडिक्ट नहीं कर सकते। सिंपल सा एग्जाम्पल अगर मैं बताऊं तो चलिए मैंने अगर मान लीजिए ए को एक फंक्शन मान लिया, ठीक है, ए को एक फंक्शन मान लिया, let us say a is equal to मैं एन प्लस फाइव बोल देता हूं और b is equal to n बोल देता हूं। तो अब बताइए कि limit n approaching to infinity a minus b की वैल्यू क्या हो जाएगी, तो यहाँ पे देखोगे तो ये फाइव बन जाएगी। लेकिन अगर मैंने a की वैल्यू को एन स्क्वायर लिया और b की वैल्यू को n लिया, तो इस केस में अब आप, अब अगर आप देखोगे तो limit n approaching to infinity आपका एन स्क्वायर माइनस एन, तो ये तो इन्फिनिटी को अप्रोच करेगा। और यहीं अगर हमने b को एन स्क्वायर और a को n ले लिया होता तो ये इन्फिनिटी ना होके बल्कि माइनस इन्फिनिटी हो जाता। तो देख रहे हैं आप कि ये बहुत ड्रास्टिक चेंजेस आ रहे हैं लिमिट्स में, ठीक है, वैल्यूज ऐसे चेंज कर देने पे है। सारे के सारे फॉर्म्स अभी भी इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी ही हैं। यहाँ पे n प्लस फाइव भी इन्फिनिटी को अप्रोच करेगा और n भी इन्फिनिटी को अप्रोच करेगा, तो इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी है। लेकिन इस केस में आपके पास फाइनाइट वैल्यू आ गई, ठीक है। लेकिन ये वाला केस ले रहे हैं तो ये इनफाइनाइट वैल्यू आ रही है। यानी यहाँ पे एकदम नॉर्मल तरीके से तो काम नहीं होगा, यहाँ पे हमें चीजें कैलकुलेट करके देखनी पड़ेंगी। तो एक बार हम लिस्ट कर लेते हैं कि ऐसे कौन-कौन से फॉर्म्स हैं जिनमें एक्चुअली हमें ये चेक करना पड़ेगा, ठीक है। तो इनडिटर्मिनेट फॉर्म्स अगर हम देखें तो हमारे पास इन टोटल सात इनडिटर्मिनेट फॉर्म्स हैं। इनडिटर्मिनेट फॉर्म्स की बात करें तो we have seven indeterminate forms in total, और वो किन-किन ऑपरेशंस से आते हैं ये भी मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि फिर आपको याद रखना बहुत आसान हो जाएगा। तो अभी-अभी हमने बात की सब्ट्रैक्शन वाली, तो सब्ट्रैक्शन से हमें जो इनडिटर्मिनेट फॉर्म मिलता है वो हमें मिलता है इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी वाला।
ठीक है, फिर हम बात करते हैं मल्टीप्लिकेशन की, तो मल्टीप्लिकेशन से भी हमें एक इनडिटर्मिनेट फॉर्म मिलता है। तो मल्टीप्लिकेशन से जो हमें इनडिटर्मिनेट फॉर्म मिलता है वो होता है जीरो इंटू इन्फिनिटी। ये इनडिटर्मिनेट इसलिए है क्योंकि ये जीरो वाला पार्ट कहता है कि मैं तो अपने लिमिट की वैल्यू को जीरो की तरफ लेके जाऊंगा, और ये इन्फिनिटी वाला पार्ट कहता है कि मैं तो अपने लिमिट की वैल्यू को इन्फिनिटी की तरफ लेके जाऊंगा। अब this is now a race, ठीक है, ये रेस है। इस रेस में कौन जीतेगा वो डिसाइड करेगा कि लिमिट की वैल्यू क्या होगी। अगर मान लीजिए जीरो वाला ज्यादा तेजी से जीरो की तरफ बढ़ रहा है एज कंपेयर टू इन्फिनिटी वाले को इन्फिनिटी की तरफ जाने से, तो ये लिमिट की वैल्यू जीरो की तरफ अप्रोच करने लगेगी। उसी तरीके से अगर इन्फिनिटी वाला मान लो बहुत तेजी से इन्फिनिटी की तरफ जा रहा है एज कंपेयर टू जीरो वाले फंक्शन जो जीरो की तरफ जा रहा है, तो ये वैल्यू फिर इन्फिनिटी की तरफ अप्रोच करने लगेगी। अगर दोनों का रेट मतलब बराबर की तरह मतलब कॉम्पेरेबल है तो फिर ये फाइनाइट वैल्यू की तरफ लिमिट अप्रोच करने लगेगा। ठीक है, तो एग्जाम्पल्स जब हम लोग देखेंगे तो वो ज्यादा अच्छी तरीके से समझ में आएंगे। अभी हम लोग क्या करते हैं कि सारे इनडिटर्मिनेट फॉर्म्स लिस्ट कर लेते हैं। तो सब्ट्रैक्शन हो गया, मल्टीप्लिकेशन हो गया, फिर हमें डिवीजन से भी कुछ इनडिटर्मिनेट फॉर्म्स मिलते हैं। ठीक है, डिवीजन से जो हमें इनडिटर्मिनेट फॉर्म्स मिलते हैं वो मिलते हैं जीरो अपॉन जीरो और इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी। अगेन वही बात, ठीक है, जीरो अपॉन जीरो वाला अगर केस लेते हैं तो जैसे मैं एग्जांपल से ही आपको बता देता हूं कि जैसे मान लीजिए हमारे पास limit x approaching to zero, हमारे पास let us से x अपॉन x आ जाए तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। लेकिन वहीं अगर हम बात करें limit x approaching to zero x upon x square, तो अभी भी जीरो बाई जीरो का फॉर्म है, लेकिन इस केस में आपकी वैल्यू इंफिनिटी को अप्रोच करेगी। और वहीं अगर हम बात करें limit x approaching to zero, ठीक है, एक्स स्क्वायर अपॉन एक्स, तो फिर देखोगे तो ये जीरो की तरफ अप्रोच करेगा। अगेन काफी अनप्रेडिक्टेबल नेचर है। ठीक है, तो यहां पे भी हमारे पास क्या हो जाएगा, इनडिटर्मिनेट फॉर्म आ जाएगा। और चौथा हमारा जो ऑपरेशन होता है जहां से हमें इनडिटर्मिनेट फॉर्म मिलता है वो होता है हमारा एक्सपोनेंशियल फॉर्म। ठीक है, एक्सपोनेंशियल में हमें क्या क्या इनडिटर्मिनेट फॉर्म्स मिलते हैं, तो यहाँ पे हमें जो इनडिटर्मिनेट फॉर्म्स मिलते हैं one to the power infinity, zero to the power zero and infinity to the power zero. ठीक है, तो ये तीन इनडिटर्मिनेट फॉर्म मिलते हैं। तो इन टोटल मिला के हमारे पास कितने इनडिटर्मिनेट फॉर्म बन गए, सात। ठीक है, यहाँ पे नोट करने वाली बात ये है, यानी गौर गौर करने वाली बात ये है कि ये जो वन आप देख रहे हो, जीरो देख रहे हो, ठीक है, वन और जीरो ये एक एब्सोल्यूट वैल्यूज नहीं है, ये अप्रोचिंग वैल्यूज हैं। ठीक है, ये एब्सोल्यूट वैल्यूज नहीं है। ठीक है, तो इसको हम लोग लिख लेंगे कि here one and zero are not exact या एब्सोल्यूट।
एग्जैक्ट और एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट, ठीक है, एब्सोल्यूट वैल्यूज नहीं है, बल्कि ये अप्रोचिंग टू वैल्यूज हैं। Here 1 and 0 are not exact or absolute values, but are rather approaching values. Approaching values. यानी इस केस में अगर हम बात करें तो न्यूमरेटर भी जीरो को अप्रोच कर रहा है, डिनोमिनेटर भी जीरो को अप्रोच कर रहा है, जब भी हम x की वैल्यू को अपने लिमिटिंग पॉइंट की तरफ ले जा रहे हैं। तो these are not exact value, these are approaching values. Exact value पे अगर कुछ, अ, चीजें करनी होंगी तो वो तो फिर गड़बड़ हो जाएगा। अगर मान लीजिए आपका न्यूमरेटर एग्जैक्ट जीरो है और डिनोमिनेटर अप्रोचिंग टू जीरो है, तो ये वैल्यू लिमिट की जीरो हो जाएगी, क्योंकि न्यूमरेटर अब आपका एग्जैक्ट जीरो हो गया, ठीक है, वो इनडिटर्मिनेट फॉर्म नहीं रहा। तो ये बात हम ध्यान में रखेंगे, ठीक है। तो ये सात फॉर्म्स हैं हमारे पास, एक बार मैं एक साथ इनको लिस्ट कर देता हूं तो आपके लिए आसानी होगी याद रखना, ठीक है। तो ये सातों फॉर्म अगर हम लिस्ट करें तो पहला फॉर्म, हम सबसे पहले फॉर्म बात करेंगे zero by zero, infinity by infinity, ये डिवीजन वाले फॉर्म हो गए हमारे पास, ठीक है। फिर आपके पास मल्टीप्लीकेशन वाले zero into infinity, infinity minus infinity, और एक्सपोनेंशियल वाले zero to the power zero, one to the power infinity और infinity to the power zero. तो ये सात इनडिटर्मिनेट फॉर्म्स हैं और इन सात इनडिटर्मिनेट फॉर्म्स पे हम लोग, अ, काम करेंगे। तो आइए स्टूडेंट्स, अभी तक लिमिट में हमने जितना कुछ सीखा है उस पे बेस्ड कुछ सवाल करते हैं, ठीक है। पहला सवाल है हमारे पास, हमें दिया हुआ है limit x approaching to k x minus greatest integer x, और यहाँ पे बेसिकली k जो है हमारे पास, k एक इंटीजर है, ठीक है, इसके लिए हमें सॉल्व करना है। तो आइए देखिए इसको कैसे सॉल्व करते हैं। अब सिंस ग्रेटेस्ट इंटीजर इन्वॉल्व है तो हमें यहाँ पे लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट अलग-अलग निकालना पड़ेगा। मैंने आपको पहले भी बताया था कि अगर मान लीजिए हमारे पास फंक्शन में कोई ऐसा पार्ट है या पूरा का पूरा फंक्शन ऐसा है जो अपने लिमिट पॉइंट, यहाँ पे k हमारा क्या है लिमिट पॉइंट, क्योंकि इसी के आसपास, अ, हम लिमिट की वैल्यू ढूँढने की कोशिश कर रहे हैं, तो अपने लिमिट पॉइंट के, अ, सराउंडिंग में अगर वो नेचर चेंज करता है, जैसे मान लीजिए लिमिट पॉइंट के लेफ्ट में उसका नेचर कुछ और होता है और लिमिट पॉइंट के राइट में उसका नेचर कुछ और होता है, तो ऐसे फंक्शंस में हम लोग क्या करते हैं, अपना लेफ्ट हैंड लिमिट और right hand limit separately calculate करते हैं। तो आइए हम लोग सबसे पहले यहाँ पे अपना लेफ्ट हैंड लिमिट कैलकुलेट करते हैं। तो लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए हमें चाहिए limit x approaching to k minus, ठीक है, k माइनस पे अगर हम जाते हैं तो ये x माइनस k माइनस पे ग्रेटेस्ट इंटीजर, k माइनस यानी k से जस्ट छोटा एक नंबर, तो ग्रेटेस्ट इंटीजर x की वैल्यू क्या हो जाएगी, k माइनस ऑफ वन, ठीक है। अब अगर हम x की वैल्यू k रख दें तो ये वैल्यू हमारी हो जाएगी k minus of k minus of one और ये वैल्यू हमारी आ जाएगी वन, ठीक है। अब बात करते हैं हम आर एच एल की, राइट हैंड लिमिट की, ठीक है। राइट हैंड लिमिट पे हम अगर बात करें तो ये हमारा बन जाएगा limit x approaching to k plus. अब k प्लस की बात करें तो k प्लस यानी k से जस्ट बड़ा एक नंबर है तो उसके ग्रेटेस्ट इंटीजर की वैल्यू क्या हो जाएगी, k, और यहाँ पे आप देखोगे तो वैल्यू आपकी हो जाएगी zero, x is equal to k put करेंगे हम तो k माइनस के जीरो। तो ये यहाँ पे आपने देखा कि L H L is not equal to R H L, यानी कहने का मतलब this implies limit does not exist, ठीक है। यहाँ पे हमारा लिमिट एग्जिस्ट नहीं करता है। चलिए दूसरा एक क्वेश्चन देखते हैं। अगर मान लीजिए हमें निकालना हो limit x approaching to zero, ठीक है, e to the power one by x minus one upon e to the power one by x plus one, ठीक है, इसकी वैल्यू। अब सबसे पहले तो हम ये डिसाइड करेंगे कि क्या हमें यहाँ पे लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट अलग-अलग निकालना चाहिए। तो आप देखो वन बाई एक्स, अगर आपने वन बाई एक्स का ग्राफ याद हो तो वन बाई एक्स का ग्राफ कुछ ऐसा होता है, ठीक है, ग्राफ सही से बना लेते हैं। वन बाई एक्स का जो ग्राफ होता है वो कुछ ऐसा होता है, ठीक है, इस तरीके से। तो देखो जीरो के लेफ्ट में ये माइनस इंफिनिटी को अप्रोच कर रहा होता है और जीरो के राइट में ये प्लस इंफिनिटी को अप्रोच कर रहा होता है, और हमें हमारा लिमिट पॉइंट दिया हुआ है जीरो। तो क्लियरली यहाँ पे क्या है, प्लस इंफिनिटी और माइनस इंफिनिटी दोनों में, मतलब, अ, प्लस जीरो प्लस और जीरो माइनस में हमारा वन बाई एक्स अपना नेचर चेंज कर रहा है। तो यहाँ पे भी हमें क्या करना पड़ेगा, लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट अलग-अलग निकालना पड़ेगा। तो लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए आप ध्यान से देखिए, इसको हम लोग लिखते हैं limit h approaching to zero, ठीक है, ये बन जाता है zero minus e to the power one by x minus one upon e to the power one by x plus one. अब देखिए जीरो माइनस पे वन बाई एक्स की वैल्यू माइनस इंफिनिटी को अप्रोच कर रही होती है, यानी ये जो वैल्यू हो रही है e to the power minus infinity हो रही है। तो e to the power minus infinity की जो वैल्यू हो जाती है वो क्या हो जाती है, अगर आप देखो यहाँ से तो ये वैल्यू जो हमारी है ठीक है, ये जो वैल्यू है हमारी वो e to the power minus infinity को अप्रोच कर रही है, तो e to the power minus infinity is basically zero. तो अगर आप देखोगे तो ये वैल्यू आपकी हो जाएगी zero minus one upon zero plus one, यानी यहाँ पे आपका लेफ्ट हैंड लिमिट जो आ जा रहा है वो क्या आ रहा है, माइनस वन। माइनस वन हो गया हमारा लेफ्ट हैंड लिमिट। अब बात करते हैं राइट हैंड लिमिट की। तो राइट हैंड लिमिट में हम limit x approaching to zero plus पे जाएँगे तो जीरो प्लस पे देखो ई वन बाई एक्स की वैल्यू इंफिनिटी को अप्रोच कर रही है, तो ये e to the power one by x minus one upon e to the power one by x plus one है, यानी ये e to the power infinity minus one upon e to the power infinity plus one का फॉर्म है। तो इसकी वैल्यू तो हमें कैलकुलेट करना थोड़ा मुश्किल होगा, तो हम क्या करते हैं e to the power one by x से ऊपर नीचे डिवाइड कर देते हैं, तो ये बन जाएगा one minus of e to the power minus one by x upon one plus of e to the power minus one by x. ठीक है क्या? अब यहाँ पे अगर आप देखते हो तो ये जो वैल्यू है वन बाई एक्स आपकी वैल्यू इंफिनिटी को अप्रोच कर रही थी, तो minus one by x minus infinity को अप्रोच करेगी, तो ये वाला टर्म आपका जीरो को अप्रोच करेगा, क्योंकि e to the power minus infinity zero हो गया। तो ये जो लिमिटिंग वैल्यू आएगी ये आपकी आ जाएगी one minus zero upon one plus zero. और यहाँ से हम देखते हैं तो हमारे पास राइट हैंड लिमिट हमारा वन आ जाता है। तो इस केस में अगर हम देखें तो हमारे पास again L H L is not equal to R H L, तो this implies limit does not exist. ठीक है, तो आपको मैं बस एक आइडिया दे रहा हूं कि कब हम लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट अलग-अलग निकालते हैं। चलिए आगे और भी क्वेश्चन करते हैं, एक और एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल है हमारे पास, let us say limit x approaching to zero, ठीक है, x approaching to zero, x into e to the power greatest integer x plus mod x minus two upon greatest integer x plus mod x। भयानक भयानक फंक्शन लेके हम लोग आराम से सॉल्व करेंगे, डरने की यहाँ बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्योंकि limit is one of the most easiest topics of calculus. ठीक है, आपको बस ध्यान रखना है, लिमिट पॉइंट को ध्यान में रखना है और जो कॉन्सेप्ट्स मैं आपको बताता जा रहा हूं उसको ध्यान में रखना है। ठीक है, तो अब अगर यहां पे देखोगे आप तो ग्रेटेस्ट इंटीजर ये जीरो के आजू बाजू अपना नेचर चेंज करता है, मॉडुलस ये भी जीरो के आजू बाजू अपना नेचर चेंज करता है। तो हमें क्लियरली यहां से हिंट मिल रहा है कि हमें क्या करना चाहिए, अपना लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट अलग अलग निकालना चाहिए। तो चलिए लेफ्ट हैंड लिमिट की बात करते हैं। तो ये हो जाएगा हमारा limit X approaching to zero minus एक x हमारे पास यहाँ पे था और अब हम इधर की बात करते हैं तो e to the power zero minus पे ग्रेटेस्ट इंटीजर x की वैल्यू माइनस वन हो जाएगी और मॉड x तो आपका क्या हो जाएगा, माइनस एक्स हो जाएगा, क्योंकि जीरो माइनस पे नेगेटिव चले गए ना, तो आप x के अंदर वैल्यू नेगेटिव डाल रहे हो तो ये क्या हो जाएगा, minus x. Minus two upon denominator भी आपका क्या हो जाएगा, माइनस वन माइनस एक्स, ठीक है। अब देखिए ध्यान से, अगर हम जीरो पुट करते हैं तो ये वैल्यू आ रही है अपनी जीरो इंटू, यहाँ ध्यान से देखिए ये बन जाएगा आपका e to the power minus one minus two upon minus one, यानी जीरो इंटू एक फाइनाइट क्वांटिटी आ रही है तो वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। आर एच एल निकालते हैं, राइट हैंड लिमिट, तो यहाँ से हम देखेंगे तो limit x approaching to zero plus की बात करते हैं, तो जीरो प्लस पे हमारे पास बताओ ग्रेटेस्ट इंटीजर x की वैल्यू क्या होगी, जीरो हो जाएगी और मॉड x की वैल्यू x ही रहेगी, माइनस टू अपॉन यहाँ डिनोमिनेटर आपका हो जाएगा ये x, जीरो प्लस पे ग्रेटेस्ट इंटीजर x जीरो हो जाएगा, है ना, और मॉड x की वैल्यू x हो जाएगी। तो अगर आप यहाँ से देखते हो तो ये तो बन गया आपका limit x approaching to zero plus x into e to the power x minus two upon x. तो ये x x तो कैंसिल आउट हो गया और x is equal to zero अगर आप डालते हो तो ये वैल्यू आपकी माइनस वन हो जाएगी। तो यानी आपके पास एल एच एल फिर से क्या आया, आर एच एल के बराबर नहीं आया, यानी कहने का मतलब limit does not exist, limit आपका एग्जिस्ट नहीं करेगा, ठीक है। तो आपको एक आइडिया होते जा रहा है कि ऐसे क्वेश्चंस में हम लोग लिमिट कैसे निकालते हैं, ठीक है। जैसे अगर हम एक और क्वेश्चन लें, एग्जाम्पल से ही चीजें हमें ज्यादा अच्छी तरीके से समझ में आएंगी। Let us take one more example, एक और एग्जाम्पल लेते हैं। एग्जाम्पल है हमारे पास लिमिट, ठीक है, x अप्रोचिंग टू थ्री, यहाँ पे हमारे पास greatest integer x minus three plus greatest integer of three minus x and minus x, इसकी वैल्यू निकालनी है हमें, ठीक है। अब देखिए इसमें हम देखते हैं कि अगेन ग्रेटेस्ट इंटीजर इन्वॉल्व है, ग्रेटेस्ट इंटीजर इन्वॉल्व है तो थ्री के आजू बाजू इसका नेचर तो चेंज हो रहा है, तो हम लोग क्या करते हैं अगेन एल एच एल और आर एच एल अलग अलग निकालेंगे। तो एल एच एल की बात करते हैं तो ये बन जाएगा हमारा limit x approaching to three minus, three minus यानी थ्री से छोटा नंबर, थ्री से छोटा नंबर अगर आप यहाँ पे डालोगे तो ये वैल्यू आपकी जीरो से थोड़ी छोटी होगी, जीरो से छोटी होगी तो ग्रेटेस्ट इंटीजर की वैल्यू क्या हो गई, माइनस वन।
ठीक है। ये वैल्यू अगर आप देखोगे थ्री से छोटी वैल्यू रखोगे यहाँ पे तो ये वैल्यू जीरो से जस्ट थोड़ी बड़ी होगी, तो ये क्या हो जाएगा जीरो, और यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका माइनस एक्स। अब x is equal to three रख दो तो ये वैल्यू आपकी माइनस फोर आ जाएगी। अब बात करते हैं आर एच एल की। आर एच एल भी अगर हम, हम, हम देखते हैं तो ये बन जाएगा limit x approaching to three plus, three plus पे जाते हैं तो अगेन थ्री से थोड़ी छोटी वैल्यू, थोड़ी बड़ी वैल्यू अब डाल रहे हैं हम यहाँ पे, जैसे 3.1, तो आप यहाँ पे 3.1 डालोगे तो ये ग्रेटेस्ट इंटीजर 0.1 हो जाएगा, ग्रेटेस्ट इंटीजर 0.1 तो हमारा जीरो हो जाता है। और यहाँ पे अगर आप 3.1 डालोगे तो ये माइनस पॉइंट वन हो जाएगा, तो ग्रेटेस्ट इंटीजर माइनस पॉइंट वन तो माइनस वन हो जाता है। और माइनस एक्स, अब आप यहाँ पे 3 डालते हो तो ये वैल्यू अगेन आपको क्या मिल जाएगी माइनस फोर। यहाँ पे clearly L H L is equal to R H L is equal to क्या हो जाएगा माइनस फोर, यानी लिमिट की वैल्यू क्या हो गई आपकी माइनस फोर हो गई। ठीक है, ऑलराइट। एक और सवाल करते हैं, एक और एग्जाम्पल करते हैं, वहां से कुछ थ्योरेटिकल टाइप की चीजें हम लोग डिस्कस करेंगे। तो जैसे एग्जाम्पल है, let us take one more example. अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है। इंटरेस्टिंग इसलिए है, क्वेश्चन में दिया हुआ है कि if f is an odd function, f हमारा क्या है, एक ऑड फंक्शन है, ठीक है, and limit, and if limit x approaching to zero f x exists, exist करता है, ठीक है, तो exist then find value of limit x approaching to zero f x, इसकी वैल्यू निकालनी है। अगर ये लिमिट एग्जिस्ट करता है तो इसकी वैल्यू निकालनी है हमें। तो आइए चलिए बात करते हैं। सबसे पहले तो ये हमें फंक्शन ऑड दिया हुआ है, ऑड फंक्शन दिया हुआ है तो ऑड फंक्शन की प्रॉपर्टी होती है f of minus x is equal to minus f x. तो चलिए ये बात याद रखेंगे। अब हमें जो निकालना था limit x approaching to zero f x, तो अगेन हम देख रहे हैं कि जीरो के आजू बाजू, ठीक है, जीरो प्लस पे अगर बात करेंगे तो अंदर आपका पॉजिटिव वैल्यू हो जाएगा, जीरो माइनस पे बात करेंगे तो अंदर नेगेटिव वैल्यू हो जाएगी। तो हम लोग क्या करते हैं कि जीरो के आजू बाजू अगर नेचर चेंज हो रहा है तो हम लोग इसका लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट क्या कर लेते हैं, अलग अलग ही निकाल लेते हैं, ठीक है। तो अगर हम देखेंगे तो एल एच एल की बात करते हैं, यानी बेसिकली लिमिट एग्जिस्ट कर रहा है तो हम एक ही साथ चलिए शुरू करते हैं L H L is equal to R H L से। तो लेफ्ट हैंड लिमिट हमारा हो जाएगा limit x approaching to zero minus f x, ठीक है, is equal to limit x approaching to zero plus f x, ठीक है क्या। अब आप ध्यान दो, हमने एल एच एल और आर एच एल के लिए एक और डेफिनेशन लिखा था, इसको हम ऐसे भी लिखते थे limit h approaching to zero f of a minus h यानी जीरो माइनस एच, ठीक है, और ये इक्वल टू हो जाएगा limit h approaching to zero f of a plus h. R H L और एल एच एल का हमने ये भी एक डेफिनेशन लिखा था अगर आपको याद हो, ठीक है। तो एल एच एल के लिए हम लिखते थे, अ, limit h approaching to zero f of a minus h, and R H L के लिए हम लोग लिखते थे limit h approaching to zero f of a plus h, ठीक है, for limit at x is equal to a के लिए, limit at x is equal to a के लिए। तो यहाँ पे हम x is equal to zero पे निकाल रहे थे लिमिट, ठीक है, तो हम यहाँ पे a के बदले में जीरो यूज करेंगे, तो ये जीरो प्लस एच हो जाएगा। अब यहाँ से अगर आप देखते हो तो ये तो हमारे पास बन गया limit h approaching to zero f of minus h और is equal to limit h approaching to zero f of h. अब सिंस फंक्शन ऑड है तो f ऑफ माइनस एच तो हमारा माइनस एफ एच बन जाएगा, तो माइनस को मैं लिमिट के बाहर ही निकाल देता हूं, तो limit h approaching to zero ये एफ ऑफ एच हो जाएगा is equal to limit h approaching to zero f of h, और इसको आप आर एच एस में लेते आइए तो आपके पास एक्सप्रेशन बन जाएगा twice of limit h approaching to zero f h, इसकी वैल्यू हो गई जीरो, यानी हम यहां से कह सकते हैं कि limit h approaching to zero f h, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी हमारे पास जीरो, और यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर, ठीक है। तो आपको एक आइडिया लग गया कि कब हम, अ, अलग-अलग अपना एल एच एल और आर एच एल अलग-अलग निकालते हैं, ठीक है। तो उससे क्या है, जब भी हमारे पास फंक्शन का नेचर हमारे लिमिट पॉइंट के आजू-बाजू चेंज हो रहा होता है, ठीक है, चेंज हो रहा होता है, तो इसलिए हम क्या करते हैं कि अपने, अ, एल एच एल और आर एच एल की वैल्यू सेपरेटली फाइंड आउट करते हैं।